दोस्तों हमारे पास है डिश D2H का एच डी सेट बॉक्स सत्तावन दस मॉडल। तो इस मॉडल में हम आपको dish tv की picture quality दिखाने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को पूरा देखना, पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। अगर आप न्यू कनेक्शन लेने की सोच रहे हैं dish tv की, तो आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको न्यू कनेक्शन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, या आपको picture quality ठीक लग रही है या आपको दूसरा ब्रांड पे जाना चाहिए। कहने का मतलब है आप एयरटेल tata sky लगवा सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो में आप देख रहे होंगे सभी एच डी चैनल्स की picture मैंने डायरेक्टली कस्टमर के घर पे किया है, वो भी स्पेशली आपके लिए शूट किया है। और यहाँ पर जो मैंने वीडियो शूट किया है और यहाँ पर जो टीवी लगी हुई है बयालीस इंची की एलईडी लगी हुई है और बयालीस इंची की एलईडी में ये जो कंपनी है एलईडी, ये सोनी की कंपनी है, मतलब सोनी का एलईडी लगा हुआ है बयालीस इंची का। और इस एलईडी पे हमारा जो सेट बॉक्स लगा हुआ है डिश D2H कंपनी का सत्तावन दस सत्तावन दस सेट बॉक्स की आप picture quality देख सकते हैं। और इसमें जो स्टार प्लस अभी जो चल रहा है ये H D set H D channels है और स्टार भारत जो चल रहा है ये भी हमारा एच डी चैनल्स है। एक तरफ एच डी चैनल्स का लोगो होगा और इस वीडियो में आपको सभी एच डी चैनल्स की picture quality आप देख पा रहे हैं। और आप ये वीडियो देखने के बाद में आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको जेन्युइनली dish tv लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। बाकी अगर आपका जो एलईडी है वो कौन से ब्रांड का है, कौन सी कंपनी का है, और उस ब्रांड पे भी डिपेंड करता है कि उस टीवी पर कैसी क्लैरिटी आ रही है। यहाँ पर जो मेरा जो सेट टॉप बॉक्स लगा हुआ है dish tv का, वो एच डी एम आई से कनेक्टेड है, ना कि नॉर्मल केबल से, मतलब तीन कलर की जो लीड होती है उससे कनेक्ट नहीं है, एच डी एम आई से कनेक्ट है। तो इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं कि आपके dish tv की picture quality किस तरीके की आ रही है। और आप अगर लेने की सोच रहे हैं तो डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि आप dish tv ही बुक कराएंगे, क्योंकि इसमें picture quality काफ़ी शानदार दिख रही है। तो इस वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करते जाना है। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, वीडियो को लाइक ज़रूर करना है करना है वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। Thank you.